नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों ये बात तो आप सब जानते ही हैं, pakistan पिछले कुछ महीनों से पाई पाई का मोहताज बना हुआ है। आपको याद ही होगा कुछ दिन पहले की बात है जब pakistan ने I am F के सामने कहा था कि हमने आपके सारे कंडीशंस मीट कर लिए, कृपया करके हमें one point one billion dollar loan दे दें। मैंने कवर भी किया था ये टॉपिक जब मैंने कहा कि I am F ने पकड़ लिया कि आपने तो इसमें फर्जीवाड़ा किया है, फ्रॉड किया है, आपने कंडीशंस मीट नहीं किए हैं और आपको loan नहीं मिलेगा। और अब pakistan ने प्रयास किया, अमेरिका के पास एक बार पहले भी जा चुका है और अब आप देख सकते हैं ये pakistan में आर्टिकल कवर हुआ है जब pakistan ने वापस से अमेरिका को कहा, याद दिलाया कि देखिए हम आपके तो पुराने अलाई हैं, वो भी लॉन्ग टर्म अलाई हैं, तो कृपया करके हमारी मदद करें क्योंकि आप तो I am F में काफी ज्यादा मजबूत पोजीशन होल्ड करते हैं, आपकी बात I am F नहीं ठुकरा सकता, कृपया करके हमें one point one billion dollar loan दिलवा दें। टाइमिंग भी देखिए, आज की ही बात चल रही है इस वक्त जब pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ पेरिस पहुंचे हुए हैं, किस उम्मीद में कि कैसे भी करके I am F के मैनेजिंग डायरेक्टर से मीटिंग हो जाए। कंफर्म नहीं हुआ था कुछ दिन पहले तक जब तक वो निकले थे, तो वहां पे इस उम्मीद में कि मीटिंग हो जाएगी, इधर से यूएस का प्रेशर आ जाएगा तो I M F one point one billion dollar loan release कर देगा। लेकिन ये होती है ना किस्मत जब खराब हो जाती है तो कुछ भी हो जाता है। यही वो समय है जब प्रधानमंत्री मोदी जी यूएस के दौरे पर गए हुए हैं और यहां पे दोस्तों जब वो यूएस गए तो अमेरिका से भी जॉइंट स्टेटमेंट में उन्होंने कुछ बातें निकलवाई हैं। क्या कहा? साफ साफ कहा, देखिए pakistan में तो terror factory चल रही है, पहले pakistan आतंकवादियों पर लगाम लगाए, ऐसा यूएस ने भी कह दिया है। यानी कि अब pakistan कहीं ना कहीं टोटली एम्बैरेस हो चुका है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जॉइंट स्टेटमेंट की क्या बात हुई है, इस पर भी चर्चा करेंगे। साथ साथ टेरर फाइनेंसिंग की इस पे क्या बात हुई है जिसमें चाइना pakistan दोनों पे निशाना लगाया गया है, उस पर भी चर्चा करेंगे। और अब pakistan के पास क्या ऑप्शन है with respect to I M F loan, उस पर भी चर्चा करेंगे। तो जल्दी से आगे बढ़ते हैं, पर उससे पहले आपको कुछ याद दिलाना चाहूंगा दोस्तों, अग्निपथ बैच आपके लिए हम लेकर के आए हैं, थर्ड जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या मिलेगा? यहाँ पे आपको नौ सौ से अधिक घंटे के लाइव क्लास मिलेंगे जिसमें कॉम्प्रिहेंसिव प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू का कवरेज मिलने वाला है। दोस्तों यहाँ पे ये अगर आप सिर्फ बैच में एनरोल करें ना तो नॉर्मली सवा लाख रुपए खर्च करते हैं। मेंस टेस्ट सीरीज में आप एनरोल करते हैं नॉर्मली तीस हजार रुपए खर्च करते हैं। प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज लेते हैं इसमें पंद्रह हजार खर्च करते हैं। इसके सिवा आपको free mains mentorship interview guidance हम देंगे। ये सब मार्केट में दोस्तों वन पॉइंट सेवन लाख से भी ज्यादा आपको खर्च करके मिलता है, लेकिन लिमिटेड पीरियड के लिए आपको हम दे रहे हैं सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। ये तब है जब आप कूपन कोड के सी टेन का इस्तेमाल करेंगे। तो मेक श्योर दोस्तों लिमिटेड पीरियड ऑफर है, इसका फायदा उठा लें। अगर आप हिंदी माध्यम में पढ़ना चाह रहे हैं तो यही सारी ऑफरिंग है जो आपको मैंने यहां पर बताई, ये सब भी आपको केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रही है। बोध हिंदी बैच अगर आप देखें तो पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। के सी टेन कोड का इस्तेमाल करें और वन पॉइंट सेवन लाख में जो मार्केट में मिलता है वो आपको मिलेगा केवल सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। Make sure to use the code K C one zero for discount, बिना डिस्काउंट के ना खरीदें।
तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं US इंडिया ज्वाइंट स्टेटमेंट में क्या आया है। यूएस एंड इंडिया ने थर्सडे को साफ साफ कहा कि देखिए जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है इसको हम इसकी कड़ी निंदा करते हैं। जो टेररिस्ट प्रॉक्सी pakistan इस्तेमाल करता है उसके खिलाफ pakistan को इमीडिएट एक्शन लेना चाहिए। pakistan की किसी भी टेरिटरी से टेररिस्ट अटैक को लॉन्च नहीं करना चाहिए। यहां पे याद रखिए टर्म क्या यूज किया है, no territory under its control, यानी कि जो pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर पे इस वक्त वो कहीं ना कहीं उसको कंट्रोल करके बैठा है, वहां से भी वो ना करे। दोस्तों यूएस प्रेसिडेंट और भारत के प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें एक्शन लेना पड़ेगा सो that जितने भी यूएन लिस्टेड टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, फिर वो अल कायदा हो, आईसिस हो, एलईटी यानी लश्कर तैयबा हो, जैश ए मोहम्मद हो, हिजबुल मुजाहिदीन हो, इन सब के खिलाफ यूएन लिस्टेड टेररिस्ट ग्रुप्स के खिलाफ एक्शन हमें सबको मिलके लेना पड़ेगा। चाइना pakistan पे भी बात की है, क्योंकि कल की ही बात थी जब चाइना ने यूनाइटेड नेशंस के जो अगर आप देखें तो ये जो प्रपोजल था उसको ब्लॉक कर दिया था। प्रपोजल किस बारे में था कि एलईटी के साजिद मीर को ग्लोबल टेररिस्ट डिक्लेयर किया जाए। चाइना ने इसे ब्लॉक कर दिया। आप देख सकते हैं साजिद मीर की जो तस्वीर है बहुत ज्यादा क्लियर नहीं है, अलग अलग नामों से जाना जाता है। ये एफ बी आई का आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट जो कहता है मोस्ट वांटेड टेररिस्ट है ये। जरा सा जूम करके आपको मैं ये दिखा देता हूं, कुछ इस प्रकार से है। इसके ऊपर रिवॉर्ड भी काफी बड़ा है। दोस्तों यहां पे इस पर भी कहीं ना कहीं बात हुई, क्योंकि अगर आप देखें तो उन्होंने इंडिया और यूएस ने कहा है छब्बीस ग्यारह मुंबई अटैक, पठानकोट अटैक के पीछे जितने भी लोग हैं, जिसमें साजिद मीर भी है, उन सब को कहीं ना कहीं अब उनको लॉ के हवाले करना होगा और जो परपेट्रेटर्स हैं उन सबको अब वक्त आ गया है जस्टिस फेस करने का। इंडिया और अमेरिका ने कहा कि हम कंधे से कंधा मिला रहे हैं टेररिज्म एक्सट्रीमिज्म के खिलाफ लड़ने के लिए, और अब हम सबको मिलके क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म को खत्म करना होगा, यानी pakistan की बात की गई। बाकी इश्यूज पे भी बात हुई कि एफ ए टी एफ को इंप्रूव करना होगा, कि जो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स हैं with respect to money laundering, terror financing, इसको इंप्रूव कर सकें। तालिबान के लिए भी बात की गई की गई कि वो अपने U N S C resolution two five nine three को एनफोर्स करे, अबाइड करे, जिसके अंतर्गत वो ये कहे कि उसकी टेरिटरी से कभी भी किसी टेररिस्ट को ट्रेन नहीं किया जाएगा, किसी टेरर अटैक को ना फाइनेंस किया जाएगा, ना प्लान किया जाएगा, ना कैरी आउट किया जाएगा। इसके सिवा कहा गया कि तालिबान जो गवर्नमेंट चला रहा है वो इंक्लूसिव हो, जिसमें विमेन गर्ल्स की जो ह्यूमन राइट्स हैं उन सबको भी रिस्पेक्ट किया जाए और फ्रीडम ऑफ मूवमेंट हो, यानी जो अफगानिस्तान छोड़ के बाहर जाना चाहता है उसके भी हितों की रक्षा हो। अब आते हैं दोस्तों pakistan पे, क्या मतलब है pakistan के लिए। देखिए दोस्तों कई अटेम्प्ट्स किए हैं पाकिस्तानी साइड ने और जो उसके जो उम्मीद है I am F से loan मिलने के लगभग खत्म होते जा रहे हैं, क्योंकि जून तीस को एक्सपायर हो जाएगा जब तक I am F को one point one billion dollar loan देना है।
और इसी के अंतर्गत pakistan के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ चल दिए फ्रांस, फ्रांस में पेरिस। कारण क्या है, वहां पे new global financial pact summit चल रहा है। वो बिना कहीं ना कहीं उनकी उम्मीद यही थी कि I am F की एम डी आ रही हैं क्रिस्टलिना जॉर्जीवा, उनसे मुलाकात हो जाएगी। टाइम वगैरह नहीं दिया, अपॉइंटमेंट नहीं मिला, लेकिन फिर भी वो पहुंच गए। लेकिन जब उनको देखा आते हुए तो मीटिंग भी उनसे कर ली गई है। यहां पर दोस्तों I am F managing director ने वही कहा, देखिए हम तो आपके डिमांड को एक्सेप्ट नहीं करते हैं वन पॉइंट वन या one point two billion dollar loan को रिलीज करने का, जो थर्ड लास्ट loan का पोजीशन है, जो ट्रांच है, वो अभी तो हम नहीं कर रहे इशू। लेकिन हाँ, ये सारी बातें ना आप अगर देखें तो स्टाफ लेवल पे ही क्लियर होगी, आप मेरे पास क्यों आए हैं। तो कहीं ना कहीं पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इस वक्त एम्बेरस हो गए हैं, क्योंकि अमेरिका का जो डंडा ये चाह रहे थे I am F की एम डी पर जाए, वो नहीं पहुंचा है। तो अमेरिका के द्वारा दबाव नहीं पहुंचा, तो फिलहाल वो निराश होकर वापस जा रहे हैं और अब धीरे धीरे उनके loan के रिवाइवल के चांस भी डिमिनिश होते जा रहे हैं। दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। वापस से याद दिलाता हूं, थर्ड जुलाई आखिरी दिन है। Use the code K C ten, सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में सब्सक्रिप्शन मिल रही है। इसमें आपको वन पॉइंट सेवन लाख रुपीस में मार्केट में जो मिलता है वो सब हम दे रहे हैं। नौ सौ से अधिक घंटे के live class, mains test series, prelims test series, सब कुछ मिल रहा है। हिंदी माध्यम में बोध बैच हम ला रहे हैं, पंद्रह जुलाई से स्टार्ट हो रहा है। दोस्तों दोनों के दोनों आपको लिमिटेड पीरियड ऑफर में सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहे हैं। उसके बाद प्राइसेस बढ़ेंगे, लिमिटेड सीट्स हैं, जल्दी से ज्वाइन कर लें। Use the code K C ten, description box में लिंक मिल जाएगा। इसके सिवा आपको बता देता हूं दोस्तों, बोध हिंदी माध्यम में है, अग्निपथ बैच बाइलिंगुअल है। जैसी मेरी ये क्लास थी वैसी अग्निपथ है, बोध पूर्ण रूप से हिंदी में है, हिंदी में कंटेंट भी है। सीसैट कोर्स है दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में, समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, उसका भी हिस्सा बने। साथ साथ दोस्तों इस लेक्चर का पी डी एफ भी आपको मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप डाउनलोड कर सकते हैं। अग्निपथ प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज है दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में, मेंस टेस्ट सीरीज है दो हजार चार सौ निन्यानवे रुपए में। हमारी टीम है, बहुत ही एक्सपीरियंस टीम है, इनसे जुड़े और इनसे सीखें। साथ साथ पर्सपेक्टिव सीरीज को भी देखें और हमें हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पर जरूर फॉलो करें।